Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Commonwealth Games 2022 को। तो Commonwealth Games 2022 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे तो उनको डिस्कस करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में हम 50 से अधिक प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं और ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इस साल कॉमनवेल्थ हुए हैं तो क्वेश्चन पूछे जाने की जो संभावना है वो बहुत अधिक है। तो इससे जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो सभी आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। आप इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें, जिससे समय पर आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। कि अगर आप इस लेक्चर का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो पीडीएफ मिलेगा आपको हमारे एप्लीकेशन पर। एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन पर आपको बहुत सारा स्टडी मटेरियल यानी पीडीएफ मिलेंगे और इसके अलावा फ्री टेस्ट भी मिल जाएगा। तो अगर आप फ्री टेस्ट देना चाहते हैं और स्टडी मटेरियल प्राप्त करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लें। चलिए फ्रेंड्स, इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। कॉमनवेल्थ गेम्स, जिन्हें हम राष्ट्रमंडल गेम्स भी बोलते हैं या राष्ट्रमंडल खेल बोलते हैं, ठीक है। तो कॉमनवेल्थ शब्द यूज करेंगे हम पूरे लेक्चर में। राष्ट्रमंडल इसको हिंदी में बोल देते हैं, बाकी इनको क्या बोला जाता है, कॉमनवेल्थ गेम्स बोला जाता है। तो Commonwealth Games 2022 का आयोजन किस देश में किया गया था? तो Commonwealth Games 2022 का आयोजन किया गया था इंग्लैंड में। किस देश में दोस्तों? इंग्लैंड में किया गया था। अगला प्रश्न है, Commonwealth Games 2022 का आयोजन इंग्लैंड के किस शहर में किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों Commonwealth Games 2022 का आयोजन जो है वो इंग्लैंड के बर्मिंघम शहर में किया गया था। किस शहर में? बर्मिंघम शहर में। अगला प्रश्न है, बर्मिंघम Commonwealth Games 2022 किस क्रम के कॉमनवेल्थ गेम्स थे? तो ये 22वें क्रम के कॉमनवेल्थ गेम्स थे, यानी कि 22वें नंबर के जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं वो बर्मिंघम शहर में आयोजित किए गए हैं। नेक्स्ट है, कॉमनवेल्थ गेम्स 28 जुलाई 2022 से शुरू हुए थे, इसका समापन कब हुआ था? तो कॉमनवेल्थ गेम्स की शुरुआत 28 जुलाई 2022 से हुई थी और इसका समापन कब हुआ था? तो इसका समापन हुआ था 8 अगस्त 2022 को, यानी कि ओपनिंग सेरेमनी 28 जुलाई को और क्लोजिंग सेरेमनी जो है वो 8 अगस्त 2022 को हुई है। अगला प्रश्न है, Commonwealth Games 2022 में कितने देशों ने हिस्सा लिया था? तो Commonwealth Games 2022 में कितने देशों ने हिस्सा लिया था? आंसर है इसका 72, यानी 72 देश शामिल हुए थे कॉमनवेल्थ गेम्स में।
अगला प्रश्न है, बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में कितने खेलों को शामिल किया गया था? तो कितने खेल शामिल थे? तो राइट आंसर होगा 20, यानी कि 20 खेल इसमें शामिल थे, 20 स्पोर्ट्स इसमें शामिल थे। अगला क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का शुभंकर क्या था? शुभंकर को हम अंग्रेजी में मस्कट बोलते हैं। तो दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का मस्कट क्या था? तो आंसर है इसका पैरी द बुल। ये जो आप देख पा रहे हैं इमेज, यही है पैरी द बुल, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट कर लीजिएगा कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का मस्कट या शुभंकर क्या था, तो वो था पैरी द बुल। अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह के साथ भारत का ध्वजवाहक कौन था? तो देखिए दोस्तों, जो ओपनिंग सेरेमनी हुई थी उसमें मनप्रीत सिंह और जो पीवी सिंधु हैं, बैडमिंटन से रिलेटेड हैं पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह हॉकी से रिलेटेड हैं, तो यही दोनों भारत के ध्वजवाहक थे। अब आपको एक क्वेश्चन याद और रखना है कि जो क्लोजिंग सेरेमनी हुई थी उसमें कौन थे ध्वजवाहक? तो दोस्तों उसमें मुक्केबाज निकहत जरीन और जो टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं अचंता शरत कमल, तो ये दोनों थे भारत के क्लोजिंग सेरेमनी में ध्वजवाहक, ठीक है। ओपनिंग सेरेमनी में कौन कौन? मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु, और क्लोजिंग सेरेमनी में याद रखिएगा निकहत जरीन जो कि एक मुक्केबाज हैं और टेबल टेनिस के प्लेयर हैं अचंता शरत कमल, तो ये दोनों लोग क्लोजिंग सेरेमनी में भारत के ध्वजवाहक थे। चलिए फ्रेंड्स, अब हम अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन कनाडा के, कनाडा में किस वर्ष किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1930, ठीक है। यानी कि जो सीडब्ल्यूजी गेम है ये 1930 से शुरू हुए थे। एक और पॉइंट है दोस्तों कि जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं इन्हें शुरुआत में क्या कहा जाता था? ब्रिटिश एम्पायर गेम्स। क्या कहा जाता था? British empire games. इसके अलावा जो 1930 में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे ये कहाँ हुए थे? कनाडा में। तो आपके यहाँ पर दो तीन क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है, कि कॉमनवेल्थ गेम्स को हम पहले क्या कहते थे? British empire games. दूसरा क्वेश्चन है कि पहले कॉमनवेल्थ गेम्स कब हुए थे? तो 1930 में हुए थे, और कहाँ हुए थे? तो ये कनाडा में हुए थे। तो ये सभी पॉइंट जो हैं वो आप नोट करते जाइएगा। अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में कौन से नए खेल शामिल किए गए थे? तो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में कौन कौन से नए गेम्स शामिल किए गए थे? तो इसमें महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट शामिल किया गया था, बीच वॉलीबॉल को शामिल किया गया था और इसके अलावा पेरा टेबल टेनिस को शामिल किया गया था। तो इस प्रकार से दोस्तों इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, ठीक है, यानी महिला T twenty cricket, beach volleyball और पैरा टेबल टेनिस, इन तीनों को इसमें शामिल किया गया था। अगला प्रश्न है, क्रिकेट को पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स में कब शामिल किया गया था? तो क्रिकेट को पहली बार कॉमनवेल्थ में कब शामिल किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा उन्नीस में। कब दोस्तों? उन्नीस में। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन भी मिल सकेगा। बेल आइकॉन भी दबाना है नोटिफिकेशन के लिए। अगला क्वेश्चन है, राशिद अनवर ने कॉमनवेल्थ खेलों में लंदन में भारत के लिए पहला पदक कब जीता था? तो इसका सही जवाब होगा 1934 में। देखिए दोस्तों, कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत को जो पहला पदक है वो 1934 में मिला था, जब लंदन में कॉमनवेल्थ गेम्स आयोजित किए गए थे। किसने जीता था भारत के लिए पहला पदक कॉमनवेल्थ में? तो वो जीता था राशिद अनवर ने। किसने दोस्तों? राशिद अनवर ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, वर्ष 2010 में किस देश में कॉमनवेल्थ गेम्स आयोजित किए गए थे? तो दोस्तों साल 2010 में कॉमनवेल्थ गेम्स जो हैं वो कहां आयोजित किए गए थे? तो आंसर है इसका भारत में। ठीक है, कहां आयोजित किए गए थे? भारत में। भारत के नई दिल्ली में ये कॉमनवेल्थ गेम्स आयोजित किए गए थे 2010 में। अगला प्रश्न है, भारत ने कॉमनवेल्थ गेम्स में कब कब हिस्सा नहीं लिया है? तो 1930, 1950, 1962 और 1986। तो इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, यानी भारत ने जो 1930, 50, 62 और 86 के कॉमनवेल्थ गेम्स थे उसमें हिस्सा नहीं लिया है। अगला प्रश्न है, 2026 में कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन कहां किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 2026 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं ये कहां आयोजित किए जाएंगे? ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किए जाएंगे। नेक्स्ट है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में सबसे अधिक मेडल किस देश ने जीते हैं? ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 हुए हैं तो उसमें सबसे अधिक मेडल अगर किसी टीम ने जीते हैं तो वो टीम है ऑस्ट्रेलिया। कौन सी टीम दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया। चलिए मेडल टैली देख लेते हैं कि किसने कितने मेडल जीते हैं। तो फर्स्ट पोजीशन पर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने सड़सठ गोल्ड, संतावन सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल चौवन जीते हैं। इस प्रकार से उसके जो टोटल मेडल हो जाते हैं वो हो जाते हैं 178। इंग्लैंड की बात करें तो ये दूसरे नंबर पर था और इसने छप्पन गोल्ड, पैंसठ सिल्वर और तिरपन ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं और 175 जो है इसके टोटल मेडल हो जाते हैं। थर्ड पोजीशन पर है कनाडा। तो कनाडा ने 26 गोल्ड, 32 सिल्वर और 34 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं और 92 टोटल मेडल जीते हुए हैं। फोर्थ नंबर पर है दोस्तों इंडिया। तो याद रखिएगा इंडिया की पोजीशन क्या है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में, तो वो है फोर्थ पोजीशन, यानी चौथे स्थान पर इंडिया रहा है। इंडिया ने 22 गोल्ड मेडल जीते हैं, 16 सिल्वर मेडल जीते हैं और ब्रॉन्ज कितने जीते हैं दोस्तों? 23 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। इस प्रकार से भारत के जो टोटल मेडल हो जाते हैं वो हो जाते हैं 61। और पांचवें नंबर पर था कौन? न्यूजीलैंड। तो न्यूजीलैंड ने 20 गोल्ड मेडल, 12 सिल्वर मेडल और 17 ब्रॉन्ज मेडल, इस प्रकार से इसने उनचास मेडल जीते हुए हैं। तो दोस्तों ये हैं टॉप फाइव कंट्री जिन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में। ठीक है, इंडिया की पोजीशन जरूर याद रखिएगा, इंडिया की पोजीशन क्या है? फोर्थ पोजीशन है। अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में मीराबाई चानू ने उनचास किलोग्राम वेट, वेट कैटेगरी में कितना वजन उठाकर गोल्ड मेडल जीता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा, तो इसका आंसर होगा 201 किलोग्राम। कितना दोस्तों? 201 किलोग्राम वजन उठाकर उन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में गोल्ड मेडल जीता हुआ है। किस वेट कैटेगरी में? उनचास किलोग्राम वेट कैटेगरी में। अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत के लिए पहला मेडल संकेत सरगर ने जीता, वह किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं 2022 में, उसमें भारत के लिए पहला मेडल जीता था संकेत सरगर ने, तो वो किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो आप देख सकते हैं, तो वो वेट लिफ्टिंग से जुड़े हुए हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेट लिफ्टिंग। ठीक है, अब कौन सा मेडल जीता था दोस्तों संकेत सरगर ने? तो याद रखिएगा सिल्वर मेडल जीता था। कौन सा मेडल दोस्तों? सिल्वर मेडल जीता था। अगला प्रश्न है, जेरेमी लाल निरुंगा वेट लिफ्टिंग की सड़सठ किलोग्राम वेट कैटेगरी में कौन सा मेडल जीता है? तो जो जेरेमी लाल निरुंगा हैं उन्होंने वेट लिफ्टिंग की सड़सठ किलोग्राम वेट कैटेगरी में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। किसने जीता है दोस्तों? जेरेमी लाल निरुंगा ने। अगला प्रश्न है, अंचिता सिवली कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में तिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में वेट लिफ्टिंग में कौन सा मेडल जीता है? तो जो अंचिता सिवली हैं उन्होंने सीडब्ल्यूजी गेम्स में तिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल दोस्तों? गोल्ड मेडल जीता है। अगर हम अंचिता सिवली की बात करें तो ये पश्चिम बंगाल से संबंधित खिलाड़ी हैं। कहां से आते हैं दोस्तों? पश्चिम बंगाल से, यानी वेस्ट बंगाल से। अगला प्रश्न है, बिंदिया रानी देवी वेट लिफ्टिंग की 55 किलोग्राम वेट कैटेगरी में कौन सा मेडल जीता है? तो जो बिंदिया रानी देवी हैं उन्होंने वेट लिफ्टिंग की 55 किलोग्राम वेट कैटेगरी में उन्होंने कौन सा मेडल जीता है? तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा सिल्वर मेडल। तो बिंदिया रानी देवी ने सिल्वर मेडल जीता है वेट लिफ्टिंग में। ठीक है, अगला नाम आता है सुशीला देवी लिकबम। क्या नाम है दोस्तों? सुशीला देवी लिकबम। तो सुशीला देवी लिकबम ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में सिल्वर मेडल किस गेम में जीता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सुशीला देवी ने सिल्वर मेडल जीता हुआ है, किस में जीता हुआ है दोस्तों? तो उन्होंने जूडो में जीता हुआ है। तो ये पॉइंट जो है नोट कर लीजिएगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों।
तो इससे आपको और भी इसी प्रकार के जो लेक्चर है वो प्राप्त होते रहेंगे। अगला प्रश्न है, विजय कुमार यादव ने जूडो में कौन सा मेडल जीता है? तो विजय कुमार यादव की बात करें तो इन्होंने पुरुषों की 60 किलोग्राम की वेट कैटेगरी में जूडो में कौन सा मेडल जीता है? तो इसका सही जवाब होगा क्या? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। किसने? विजय कुमार यादव ने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। अगला प्रश्न है, Indian women's lawn bowls team ने कॉमनवेल्थ गेम्स में बानबे साल के इतिहास में पहली बार कौन सा मेडल जीता है? तो देखिए दोस्तों, भारत ने लॉन बॉल्स में पहली बार मेडल जीता है, ठीक है, और वो कौन सा मेडल जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है। महिलाओं की जो लॉन बॉल्स की टीम थी उसने गोल्ड मेडल हासिल किया हुआ है और ये पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत ने लॉन बॉल्स में मेडल जीता हुआ था। अगला प्रश्न है, भारतीय वेट लिफ्टर है हरजिंदर कौर, तो उन्होंने कौन सा मेडल जीता है सीडब्ल्यूजी गेम्स में? तो दोस्तों जो हरजिंदर कौर हैं उन्होंने इकहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये हैं हरजिंदर कौर। अगला प्रश्न है, वेट लिफ्टर विकास ठाकुर ने छियानवे किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों वेट लिफ्टर हैं विकास ठाकुर, तो उन्होंने छियानवे किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा मेडल जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिल्वर मेडल। कौन सा मेडल जीता है दोस्तों? Silver medal. अगला प्रश्न है, भारतीय टेबल टेनिस टीम पुरुषों में कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में कौन सा मेडल जीता है? तो जो भारतीय टेबल टेनिस टीम है पुरुषों की, तो उन्होंने कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। तो जो भारतीय पुरुष टीम है टेबल टेनिस की, उसने गोल्ड मेडल जीता हुआ है। तो ये पॉइंट जो है नोट करना है। अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में पीवी सिंधु ने बैडमिंटन में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा ये। तो इसका सही आंसर होगा गोल्ड मेडल, यानी कॉमनवेल्थ गेम्स में पीवी सिंधु ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? गोल्ड मेडल जीता हुआ है, ठीक है। दोस्तों अब हम जो टेबल टेनिस में जितने भी मेडल जीते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स में 2022 में, तो उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हमने डिस्कस किया है कि जो टेबल टेनिस टीम है उसने कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। इसी प्रकार से शरद कमल और जी साथियान की जो जोड़ी थी उसने सिल्वर मेडल जीता है, और शरद कमल और श्रीजा अंकुला की जो जोड़ी थी उसने मिक्स्ड डबल में गोल्ड मेडल हासिल किया हुआ है। और इसके अलावा जो साथियान ज्ञाने ज्ञान शेखरन थे उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया हुआ है टेबल टेनिस में। तो साथियान ज्ञान से ज्ञान शेखरन ने मेंस सिंगल्स में गोल्ड ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया हुआ है। शरद कमल श्रीजा अकुला ने मिक्स्ड डबल में गोल्ड मेडल हासिल किया हुआ है और शरद कमल और जी साथियान की जोड़ी ने मेंस डबल्स में सिल्वर मेडल जीता हुआ है। अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में पीवी सिंधु ने बैडमिंटन में कौन सा मेडल जीता है? तो पीवी सिंधु ने बैडमिंटन में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है।
ठीक है, इसके अलावा लक्ष्य सेन ने मेंस सिंगल्स में गोल्ड जीता हुआ है। सात्विक साईराज और रंकी रेड्डी चिराग शेट्टी की जोड़ी ने कौन सा मेडल जीता हुआ है दोस्तों? गोल्ड मेडल जीता हुआ है मेंस डबल में। त्रेसा जॉली और गायत्री गोपीचंद्र वोमेन्स डबल में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। ये सभी बैडमिंटन की बात कर रहे हैं दोस्तों। किदाम्बी श्रीकांत ने मेंस सिंगल्स में ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। तो ये सभी पॉइंट जो है वो आपको नोट करना है। अगला प्रश्न है, निकहत जरीन ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में बॉक्सिंग में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो दोस्तों इनके मेडल को आप जरूर याद रखिएगा। जो निकहत जरीन है उनका नाम बहुत ही फेमस हो गया है वर्तमान समय में। तो निकहत जरीन ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों गोल्ड मेडल जीता हुआ है। अब हम और भी जो मेडल हैं बॉक्सिंग से रिलेटेड उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो नीतू घंघास ने गोल्ड मेडल जीता हुआ है, अमित पंघाल ने गोल्ड मेडल, सागर अहलावत ने सिल्वर मेडल, जैस्मीन लैम्बोरिया ने ब्रॉन्ज मेडल, मोहम्मद हुसामुद्दीन ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया हुआ है और रोहित टोकस ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया हुआ है। ठीक है, तो ये सभी बॉक्सिंग से रिलेटेड मेडल हैं, तो इनको आप नोट कर सकते हैं। ठीक है, निकहत जरीन भी बॉक्सिंग से रिलेटेड हैं और ये सभी मेडल भी बॉक्सिंग से रिलेटेड हैं, तो इनको आप नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, पैरा पावर लिफ्टिंग में सुधीर कुमार ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो दोस्तों पैरा पावर लिफ्टिंग में सुधीर कुमार ने गोल्ड मेडल हासिल किया हुआ है। ठीक है, अगला प्रश्न है, वेट लिफ्टिंग में लवप्रीत सिंह और गुरदीप सिंह ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो दोस्तों वेट लिफ्टिंग में लवप्रीत सिंह और गुरमीत सिंह ने अलग अलग प्रतियोगिताओं में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ब्रॉन्ज मेडल। अगला प्रश्न है, सौरभ घोषाल ने स्क्वैश में कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो देखिए दोस्तों ये है सौरभ घोषाल, तो उन्होंने स्क्वैश में कॉमनवेल्थ गेम्स में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो इसका सही जवाब होगा ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। ठीक है, और दीपिका पल्लिकल और सौरभ घोषाल की जोड़ी ने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है मिक्स्ड डबल में, किसमें? स्क्वैश में। ठीक है, तो ये है सौरभ घोषाल और ये है दीपिका पल्लिकल, तो इन दोनों की जोड़ी ने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। ठीक है, और सौरभ घोषाल ने अकेले भी ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। अगला प्रश्न है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने फाइनल में ऑस्ट्रेलिया से हार कर कौन सा मेडल जीता था? देखिए दोस्तों फाइनल हुआ था भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच, गोल्ड मेडल के लिए मुकाबला था, लेकिन भारतीय टीम जो थी क्रिकेट की वो नौ रन से हार गई और उसको सिल्वर मेडल से संतोष करना पड़ा। तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने Commonwealth Games 2022 में कौन सा मेडल जीता है? सिल्वर मेडल जीता है और ऑस्ट्रेलिया ने गोल्ड मेडल जीता है। अगला प्रश्न है, सोनल बेन पटेल और भावना बेन पटेल ने अलग अलग प्रतियोगिता में पैरा टेबल टेनिस में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों सोनल बेन पटेल और भावना बेन पटेल ने दोनों लोगों ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। पुरुषों की लॉन बॉल्स टीम ने Commonwealth Games 2022 में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो जो पुरुषों की लॉन बॉल्स टीम थी उसने कौन सा मेडल जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा सिल्वर मेडल। कौन सा मेडल दोस्तों? Silver medal. महिलाओं ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? Gold medal. और पुरुषों ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? Silver medal. अगला प्रश्न है, सीडब्ल्यूजी 2022 में पुरुषों की हॉकी टीम ने सिल्वर मेडल और महिलाओं की हॉकी टीम ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो दोस्तों जो Commonwealth Games 2022 हुए हैं उसमें पुरुषों की जो टीम थी हॉकी टीम, उसने सिल्वर मेडल जीता है और महिलाओं की टीम ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो इसका सही जवाब होगा ब्रॉन्ज मेडल। अगला प्रश्न है, बासठ किलोग्राम फ्री स्टाइल महिला रेसलिंग में साक्षी मलिक ने कौन सा मेडल जीता हुआ है? ठीक है, तो जो भारतीय रेसलर हैं कौन? साक्षी मलिक, तो उन्होंने कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो उन्होंने गोल्ड मेडल जीता हुआ है बासठ किलोग्राम फ्री स्टाइल में। देखिए दोस्तों, अब जितनी भी महिलाएं हैं रेसलिंग से रिलेटेड जिन्होंने मेडल जीता है Commonwealth Games 2022 में, चलिए हम उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो अंशु मलिक ने सिल्वर मेडल जीता हुआ है, दिव्या काकरान ने ब्रॉन्ज मेडल, पूजा गहलोत ने ब्रॉन्ज मेडल, विनेश फोगाट ने गोल्ड मेडल और पूजा सिहाग ने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। अगला प्रश्न है, बजरंग पुनिया ने पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल में रेसलिंग में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो बजरंग पुनिया की अगर हम बात करें तो उन्होंने पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल रेसलिंग में कौन सा मेडल जीता है? तो इसका आ, सही जवाब होगा क्या? गोल्ड मेडल जीता हुआ है। किसने दोस्तों? बजरंग पुनिया ने। अब हम ये जान लेते हैं कि वह कौन कौन से पुरुष रेसलर थे जिन्होंने मेडल जीते हुए हैं। तो उनमें पहला नाम आता है दीपक पुनिया का, गोल्ड मेडल जीता हुआ है। मोहित ग्रेवाल ने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। रवि कुमार दहिया ने गोल्ड मेडल जीता हुआ है। नवीन ने गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा दीपक नेहरा ने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। तो ये सभी वो पुरुष खिलाड़ी हैं जिन्होंने रेसलिंग में मेडल जीते हुए हैं सीडब्ल्यूजी गेम्स 2022 में। ठीक है, तो ये पॉइंट जो है वो आपको नोट कर लेना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, कॉमनवेल्थ गेम्स के बानवे साल के इतिहास में हाई जंप में मेडल जीतने वाले पहले एथलीट कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा तेजस्विन शंकर। जो तेजस्विन शंकर हैं उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है हाई जंप में, और ऐसा करने वाले वो पहले एथलीट बन गए हैं जिन्होंने हाई जंप में मेडल जीता हुआ है। अगला प्रश्न है, मुरली श्रीशंकर ने हाई जंप में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों मुरली श्रीशंकर की अगर हम बात करें तो उन्होंने सिल्वर मेडल जीता हुआ है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में। अगला प्रश्न है, प्रियंका गोस्वामी ने 10,000 मीटर रेस वॉक को उनचास मिनट अड़तीस सेकेंड में पूरा करके कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों अगर हम प्रियंका गोस्वामी की बात करें तो उन्होंने कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो उन्होंने सिल्वर मेडल जीता हुआ है। अगला प्रश्न है, अविनाश साल्वे ने पुरुषों की 3000 मीटर स्टेपल चेज में कौन सा मेडल जीता हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा सिल्वर मेडल। अविनाश साल्वे ने कौन सा मेडल जीता है दोस्तों? सिल्वर मेडल जीता है। अगला प्रश्न है, सीडब्ल्यूजी 2022 में पुरुषों की ट्रिपल जंप में भारत के लिए एल घोष पॉल ने 17.03 मीटर की सर्वश्रेष्ठ छलांग के साथ कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों अगर हम बात करें एल घोष पाल की तो उन्होंने कौन सा मेडल जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल दोस्तों? गोल्ड मेडल। किसमें? ट्रिपल जंप में। किसमें? ट्रिपल जंप में जीता है। नेक्स्ट है, सीडब्ल्यूजी 2022 में पुरुषों की ट्रिपल जंप में भारत के लिए अब्दुल्ला अबू बकर ने 17.02 मीटर की छलांग के साथ कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों जो अब्दुल्ला अबू बकर हैं उन्होंने कौन सा मेडल जीता है? तो ये सिल्वर मेडल जीता है। कौन सा मेडल? सिल्वर मेडल जीता है। ठीक है, तो उसी रेस उसी प्रतियोगिता में एलघोस पॉल ने गोल्ड मेडल जीता था और उसी प्रतियोगिता में जो अब्दुल्ला अबू बकर हैं उन्होंने सिल्वर मेडल जीता हुआ है। अगला प्रश्न है, पुरुषों की 10,000 मीटर रेस वॉक में संदीप कुमार ने कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों संदीप कुमार ने कौन सा मेडल जीता है? राइट आंसर होगा ब्रॉन्ज मेडल। अगला प्रश्न है, महिलाओं की जैवलिन थ्रो में अन्नू रानी ने कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों जैवलिन थ्रो में अन्नू रानी ने कौन सा मेडल जीता है? तो उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये है अन्नू रानी। अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत ने किस प्रतियोगिता में सबसे अधिक पदक यानी 12 मेडल जीते हैं? तो दोस्तों सबसे अधिक जो मेडल है वो किस प्रतियोगिता में जीते हैं? तो इसका सही आंसर होगा रेसलिंग में। तो रेसलिंग में कितने मेडल आए हैं भारत को? 12 मेडल आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में वेट लिफ्टिंग में भारत ने कितने मेडल जीते हैं? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दस मेडल जीते हैं। कितने मेडल जीते हैं दोस्तों? दस मेडल। तो रेसलिंग में 12 मेडल और फिर उसके बाद वेट लिफ्टिंग में भारत ने 10 मेडल जीते हुए हैं। ये टोटल मेडल की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में किस प्रतियोगिता में सबसे अधिक गोल्ड मेडल, 6 गोल्ड मेडल जीते हैं? तो दोस्तों भारत ने किस प्रतियोगिता में सबसे, किस खेल में या किस गेम में या किस प्रतियोगिता में सबसे अधिक मेडल जीते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा रेसलिंग में। कितने में गोल्ड मेडल हैं दोस्तों? 6 गोल्ड मेडल हैं। ठीक है, तो भारत ने 6 गोल्ड मेडल जीते हुए हैं।
नेक्स्ट है, भारत ने बैडमिंटन में कुल कितने मेडल जीते हैं? तो भारत ने बैडमिंटन में जो मेडल जीते हैं उनकी संख्या है छह। कितने हैं दोस्तों? छह मेडल जीते हुए हैं बैडमिंटन में। लास्ट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में एथलेटिक्स में कुल कितने मेडल जीते हैं? तो एथलेटिक्स की अगर हम बात करें तो भारत ने आठ मेडल जीते हैं। कितने मेडल जीते हैं दोस्तों? आठ मेडल जीते हैं। दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे सभी दोस्तों को सभी social media प्लेटफॉर्म पर। और इसके अलावा हमारा जो एप्लीकेशन है उसे आप डाउनलोड कर लें, वहां पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। इसके अलावा आप फ्री टेस्ट भी दे सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।